नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. दोस्तों फिफ्टी फोर्थ GST Council की मीटिंग हुई थी 9 सितंबर को, जिसमें GST on Rent पे थोड़ा सा चेंज कर दिया। कुछ और पर्सन है जिनको GST के एम्बिट में लाया गया अंडर आरसीएम, तो इसकी वजह से ये GST on Rent फिर से सुर्खियों में है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि अगर आप एक property बायर हैं या property सेलर हैं तो किस-किस तरीके के Tax आपको अट्रैक्ट करते हैं। Immovable Property पे अभी गवर्नमेंट का बहुत ही ध्यान है। तो अगर आप परचेज करते हैं या अंडर कंस्ट्रक्शन है property, तो आपको पता है कि जब आप रजिस्ट्री करने जाते हो तो स्टैम्प ड्यूटी लगता है और GST लगती है अंडर कंस्ट्रक्शन property में। अगर उसे सेल करते हैं तो एक सर्टेन लिमिट 50 लाख के बाद TDS है और कैपिटल गेन का Tax आपको जमा करना पड़ता है। अगर आप rent देते हैं तो रेंटल पे क्या होगा, एक तो income tax लगेगी हाउस property की, दूसरा आपको TDS डिडक्ट करना है और अभी 2022 के बाद से GST भी डिडक्ट करनी है। और मान लेते हैं कि आपने rent पे नहीं दिया तो उसको डीम्ड let out मान के in certain cases, not in every cases, general cases में ये नहीं होता, तो उसको भी income tax बोलती है कि हम इसको Tax करेंगे। तो आप अगर आपके पास Immovable Property है तो आप किसी भी तरीके से बच नहीं सकते। तो fifty fourth meeting of GST Council जो 9 सितंबर को हुआ था, उसमें क्या हुआ, तो commercial property अगर आप rent कर रहे हैं तो उसमें अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन ऑनर है और वो जो rent कर रहा है वो रजिस्टर्ड पर्सन है, रजिस्टर्ड पर्सन अनरजिस्टर्ड पर्सन मतलब जो GST में जिसका रजिस्ट्रेशन है वो रजिस्टर्ड पर्सन हो गए, GST में जिसका रजिस्ट्रेशन नहीं है वो अनरजिस्टर्ड पर्सन हो गए। GST रजिस्ट्रेशन के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, 40 लाख की जो आपकी सेल वाली लिमिट है वही सिंपल, और 20 lakh in case of services और 10 लाख इन केस ऑफ जो नोटिफाइड स्टेट है वहां पे, जैसे मेघालय वगैरह। तो बोला कि अगर आप commercial property by unregistered person to registered person अगर आप करते हैं तो आपको आरसीएम में आपको Tax देना पड़ेगा। आरसीएम क्या होता है, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म। मतलब जनरली अगर आप जाते हो और किसी को बोलते हो चलो किसी किराना दुकान में कि मुझे ये सामान दो, तो वो सामान जो सप्लाई कर रहा है किराना दुकान वाला वो आपको GST चार्ज करता है। लेकिन कोई ऐसा काम हो किसी केस में अगर आपने वो सामान खरीदा और आप ही को GST जमा करना है तो इसे आरसीएम बोलेंगे। पे तो हमेशा उपभोक्ता मतलब जो कंज्यूमर है उसी को करना है, पे तो तभी मैं ही करूंगा, लेकिन मैं उनको पूरे पैसे नहीं दूंगा। सिर्फ 100 रुपए का सामान खरीदा 18% की GST, तो मैं पहले 118 रुपए उनको देता था, अब वो 18 रुपए गवर्नमेंट को देते थे, 100 रुपए खुद के पास रखते थे। अभी मैं 100 रुपए उनको दूंगा अंडर आरसीएम और 18 रुपए मैं डायरेक्टली गवर्नमेंट को दूंगा।
तो क्या अब इसको एक बार ब्रशअप कर लेते हैं कि GST on rent क्या है। तो अगर आप लीज देते हैं, rent पे देते हैं, लाइसेंस देते हैं या ईजमेंट्री राइट देते हैं। ईजमेंट्री राइट मतलब यूज करने का राइट, मतलब जैसे अगर सोलर या विंड का कोई प्रोजेक्ट लगा रहा है, अब उसको कई एकड़ जमीन चाहिए, अब उतने एकड़ जमीन वो खरीद नहीं सकता, तो वो 25 साल के लिए, 30 साल के लिए उसका राइट ऑफ यूज लेता है, दैट इज ईजमेंट्री राइट। या फिर अगर कोई भी ये property हो, commercial हो, industrial हो या residential use के लिए हो, फॉर business पर्पस, अगर आप ये कर रहे हैं किसके लिए, फॉर business पर्पस, मतलब अगर business पर्पस नहीं है तो GST एप्लीकेबल नहीं होगी। इन फुल और इन part मतलब क्या हुआ, मैंने एक ऑफिस लिया, उसी ऑफिस में मैं रहता भी हूँ, आधे ऑफिस में मैं रहता हूँ, आधे ऑफिस में मैं ऑफिस का काम कर रहा हूँ, तो ये पार्ट में मैं business पर्पस के लिए काम कर रहा हूँ तो उस पर GST एप्लीकेबल होगी। इसमें क्या है कि अगर residential पर्पस के लिए दिया है तो उस पर GST एप्लीकेबल नहीं होगी। तो कौन GST में रजिस्टर करेगा, मैंने आपको बता दिया वो 20 लाख की लिमिट है सर्विसेज के लिए। सिंस सप्लाई ऑफ renting मतलब renting of property is a services, आप उनको सर्विस दे रहे हो, राइट टू यूज दे रहे हो। जैसे मैं कोई घर rent पे ले रहा हूँ, वहां उस घर में रहने का राइट मुझे मिल रहा है, यूज करने का राइट मिल रहा है, तो 20 लाख रुपए है, और किसी किसी केसेस में 10 लाख रुपए स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में। अदरवाइज कितना होता है, 40 लाख रुपए होता है और जो नॉर्मल सेल वगैरह में, ट्रेडिंग में जो इन्वॉल्व रहते हैं या मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व रहते हैं। तो 20 लाख पर एनम कैसे होगा, तो फ्रॉम business rent और एनी एग्जम्प्टेड रेवेन्यू भी है तो भी 20 लाख। मतलब क्या हुआ, मान लेते हैं कि मेरी rent है 10 लाख की, मेरी business है से 9 लाख की और 1 लाख की एग्जम्प्टेड रेवेन्यू है, फिर भी ये 20 लाख हो गया, तो मुझे GST की रजिस्ट्रेशन लेनी पड़ेगी। GST की रजिस्ट्रेशन कौन-कौन लेते हैं, इसके लिए एक सेपरेट वीडियो है, आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। नाउ अब आपने बोला कि ठीक है मुझे GST डिडक्ट करनी है, लेकिन प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगी, क्योंकि प्लेस ऑफ सप्लाई के बेसिस पे ही सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी या फिर यूटीजीएसटी चार्ज होगा। तो अगर मान लेते हैं दो आदमी है इसमें, लैंडलॉर्ड है और टेनेंट है, तो पहले मैं लैंडलॉर्ड के हिसाब से चलता हूँ। लैंडलॉर्ड मान लेते हैं कि अगर मुंबई के हैं और मुंबई में ही property है, तो इसको प्लेस ऑफ सप्लाई मुंबई मानी जाएगी और वहां पे महाराष्ट्र के हिसाब से सीजीएसटी, एसजीएसटी चार्ज होगा। लेकिन अगर आप मुंबई में हैं और आपकी property हैदराबाद में और हैदराबाद में भी आपका रजिस्ट्रेशन है, तो आप इसको चाहिए तो हैदराबाद से आप सप्लाई मान सकते हैं, हैदराबाद के लिए सीजीएसटी, एसजीएसटी हो जाएगा। लेकिन अगर मान लेते हैं कि आप मुंबई में हैं और property हैदराबाद में दे रहे हैं, तो आपको जनरली आईजीएसटी चार्ज करना चाहिए, क्योंकि प्लेस ऑफ सप्लाई उसको माना जाता है जहां पे वो property सिचुएटेड है। जैसे एबीसी रजिस्टर्ड है बेंगलोर में, commercial property दिया है हरियाणा में। अब commercial property क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि residential property में कुछ कुछ एग्जम्पशन है, वो मैं आगे देखूंगा। देन आईजीएसटी चार्ज होगा कितना, 18%। और जरूरी नहीं है कि उनका GST हो हरियाणा में, कोई जरूरी नहीं, आप यहीं से आईजीएसटी चार्ज कर सकते हैं। दूसरा है लैंडलॉर्ड और टेनेंट सेम स्टेट में है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, और जो आपकी property है वो भी सेम स्टेट में है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। सीजीएसटी एसजीएसटी नाइन, नाइन परसेंट आप चार्ज कर लीजिए। अब लैंडलॉर्ड जो है वो सेम स्टेट में है जहां property है, लेकिन टेनेंट आउटसाइड स्टेट है, मतलब मैं मुंबई की property है, मेरा रजिस्ट्रेशन मुंबई का है, बट मेरे जो टेनेंट है वो कलकत्ता के हैं, तो क्या चार्ज होगा? वही सीजीएसटी आईजीएसटी चार्ज होगा। मुझे टेनेंट के लोकेशन से मतलब नहीं, मैं service कहाँ दे रहा हूँ उससे मतलब है। बट इन इन दिस केस क्या होगा, टेनेंट वो इनपुट Tax क्रेडिट नहीं ले पाएंगे सीजीएसटी एसजीएसटी का, क्योंकि यहाँ तो उनकी रजिस्ट्रेशन ही नहीं है। दो तरह की property हो सकती है, एक commercial हो सकती है, दूसरी residential हो सकती है। तो पहले residential पे हम लेके चलता हूँ। Residential के केस में अगर कोई रजिस्टर्ड पर्सन है और टेनेंट चाहे रजिस्टर्ड है या अनरजिस्टर्ड है, तो क्या मैकेनिज्म है, ये एग्जेम्प्ट होगा, residential property एग्जेम्प्ट होगी। रजिस्टर्ड पर्सन का मतलब हो गया जिन्होंने GST की रजिस्ट्रेशन ली है और जिन्होंने नहीं ली है वो भी एग्जेम्प्ट है। वो registered to registered, registered to unregistered, दोनों एग्जेम्प्ट है। अनरजिस्टर्ड टू अनरजिस्टर्ड ये भी एग्जेम्प्ट है। तो अनरजिस्टर्ड से अगर रजिस्टर्ड पर्सन, मतलब ऑनर अनरजिस्टर्ड है, ऑनर इंडिविजुअल है और टेनेंट किसी company को दे रहा है, तो अगर company को दे रहा है तो वो क्या हो गया, एक तो आप residential property company को दे नहीं सकते, लेकिन residential property दिया है company को, तो company उसका क्या यूज करेगी, अपने डायरेक्टर के लिए, अपने एम्प्लॉय के लिए यूज करेगी, तो ये आरसीएम में चार्ज होगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में। अब बोलोगे डायरेक्टर एम्प्लॉय को दिया हुआ है लेकिन उस स्टेट में तो company की कोई रजिस्ट्रेशन ही नहीं है। मैं बोलूंगा ऐसा हाईली इम्पॉसिबल है। क्यों इम्पॉसिबल है? आप अपने डायरेक्टर और एम्प्लॉय को क्या 500 किलोमीटर दूर ठहराओगे क्या, कि जहां आपकी ऑफिस है वहीं ठहराओगे? और जब आपकी ऑफिस वहां पे है तो आपकी रजिस्ट्रेशन होगी, तो इसीलिए सिंस आप रजिस्टर्ड पर्सन है, आपकी ऑफिस वहां पे है, तो डायरेक्टर एम्प्लॉय को भी वहीं ठहराओगे ना, 10 किलोमीटर, 5 किलोमीटर, 20 किलोमीटर के दायरे में, कि 200 किलोमीटर पूरा स्टेट पार करवा दोगे। तो इसलिए इस इन दिस केस अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन रजिस्टर्ड पर्सन को residential property immovable property दे रही है ऑन rent, तो डायरेक्टर एम्प्लॉय के लिए अगर यूज में ले रहा है वो, तो उसमें आरसीएम होगा। लेकिन हो सकता है रजिस्टर्ड पर्सन प्रोप्राइटरशिप हो, तो प्रोप्राइटरशिप हो तो अगर सेल्फ रहने के लिए, खुद के रहने के लिए उसने फर्म के नाम से ले लिया, वो एग्जाम्प्ट होगा। It means residential property अगर सेल्फ यूज के लिए है तो ये एग्जाम्प्ट है, सिंपल सी चीज है। commercial property अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन से अनरजिस्टर्ड पर्सन को जा रही है तो एग्जाम्प्ट है। अब आप सोचो अनरजिस्टर्ड पर्सन कौन होगा, जिसका 20 लाख से कम की रेंटल जो दे रहा होगा और 20 लाख से कम जो जिनकी, मतलब 20 या 40 लाख से कम जिनकी सेल ट्रांजैक्शन होगी। इस दोनों के केस में सप्लायर और टेनेंट दोनों के केस में यही चीजें वैलिड होगी, तभी तो अनरजिस्टर्ड पर्सन है, तो उस केस में एग्जाम्प्ट है, छोटा मोटा जाने दें। रजिस्टर्ड पर्सन है सप्लायर और किसी भी टेनेंट को दे रहा है, रजिस्टर्ड हो या अनरजिस्टर्ड हो, तो एफसीएम फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म, मतलब जो नॉर्मल जो होता है उसके केस में GST एप्लीकेबल होगी, मतलब सप्लायर को पे करना है गवर्नमेंट को। लेकिन अनरजिस्टर्ड पर्सन अगर रजिस्टर्ड पर्सन को दे रहा है तो इसमें आरसीएम एप्लीकेबल होगा। यही चेंज हुआ है फिफ्टी फोर्थ जो हमारा GST Council की मीटिंग हुई, इसकी अगर नोटिफिकेशन डेट आएगी तो वो मैं आपको बता दूंगा। मतलब यही चीज जो है इसी के लिए चेंजेज आए हैं। अब ये क्यों चेंजेज आए हैं? अब अनरजिस्टर्ड पर्सन ने किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन को दिया तो एग्जाम्प्ट है, अब अनरजिस्टर्ड पर्सन ने रजिस्टर्ड पर्सन को दिया तो एफसीएम में कैसे पे करेगा? ये तो बोला मैं तो भाई तो मेरे पास तो है ही नहीं GST का रजिस्ट्रेशन, में कैसे पे करूंगा, मैं तो नहीं पे करूंगा, सारा का सारा पैसा ये खुद रख लेता था अनरजिस्टर्ड पर्सन। लेकिन अब क्या होगा, अब ये रजिस्टर्ड पर्सन इसके बिहाफ पे आरसीएम में पे करेगा। अब थोड़ी सी और जान लेते हैं कि GST on rental income किस किस केस में नहीं लगता है। तो अगर immovable property residential use के लिए हो, एक्सेप्ट मैंने डिटेल बता ही दी। टोटल रेंटल इनकम commercial का लेस देन ट्वेंटी लाख है, अब लेस देन ट्वेंटी लाख है तो भी GST एप्लीकेबल नहीं है। अगर आपने रजिस्टर्ड चैरिटेबल और रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन को दिया है फॉर पब्लिक, और एंड ये दोनों अलग अलग नहीं है, एंड ये ये या ये, ये ती, इन तीनों में से एक और ये वाला कंडीशन फुलफिल हो रहा, मतलब क्या, अगर आपने रजिस्टर्ड चैरिटेबल या रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन फॉर पब्लिक दिया है और पर डे का rent एक हजार से कम है, एक हजार या उससे कम है, अगर शॉप है तो दस हजार से या उससे कम उसकी मंथली रेंटल है, या फिर कम्युनिटी हॉल या फंक्शन हॉल है तो दस हजार से कम उसका पर डे का rent है, तो GST एप्लीकेबल नहीं होगी, अदरवाइज GST एप्लीकेबल होगी। अब बोला कि ठीक है भैया TDS का बताओ ना, TDS भी तो कटेगा, आपको पता है TDS भी कटेगा इस पे, तो 194 आई 194 आईबी के हिसाब से TDS कटेगा। आईबी में क्या है, इंडिविजुअल एनएचयूएफ अगर लैंडलॉर्ड को पे करता है जिनका ऑडिट नहीं हो रहा है तो पचास हजार रुपया पर मंथ तक उनको TDS नहीं काटना, अदरवाइज उसके बाद उनको TDS काटना पड़ेगा। उसके बाद अगर ऑडिट में है या फिर थ्रेशोल्ड लिमिट दो लाख चालीस हजार से ज्यादा हो गई है, तो उनको क्या करना है, at the time of credit, at the time of payment TDS काट के जमा करनी है। अब बोलते हैं कि मान लेते हैं कि 1 लाख रुपए की rent हुई, उस पे GST हुई 18%, तो क्या मैं GST 1,18,000 रुपए पे करूंगा या फिर 1 लाख पे पे करूंगा? सॉरी, TDS जो है इसमें मैं सिर्फ 1 लाख पे पे करूंगा, GST 18,000 हो जाएगी, तो टोटल जो पेमेंट होगी उस हिसाब से मैनेज हो जाएगा। तो I hope कि ये पूरी की पूरी वीडियो आपको समझ में आई है। ये GST Council के amendment के बाद मैंने पूरा इसमें कवर कर लिया GST और TDS everything on rental property. तो अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो CA Ritish Raj is the handle name, you can find it on YouTube, Facebook, Instagram, X, LinkedIn. Email है team C A Raj at gmail dot com, phone number है triple eight two six double five two six two. आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, कोई क्वेरी हो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर से आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए मैं Ritish Raj signing off. Thank you so much.